दोस्तो सनातन धर्म में संसार को एक जीवन चक्र बताया है जिसमें आत्माय पुनः पुनः शरीर में जन्म लेती है और शारीरिक मृत्यू के बाद अपनी यात्रा जारी रखते हुए कर्मों के अनुसार फिर से अलग-अलग योनी में जन्म लेती है अब आत्मों का भी एक अलग संसार होता है या लोक होता है उसमें अच्छी और बुरी आत्माय दोनों है पित्री लोक को सनरक्षन का लोक भी कहते है पित्री पक्ष उन्ही पित्रों की आत्माओं को कूजने के लिए निर्धारत किया गया समयाब भी है यह इसलिए भी है कि म मृत्यू के पश्चात अगर हमें मोख्ष ने मिले तो भी कम से कम पित्री लोग में हमें जगह मिले हमारी आत्मा को भटकना ना पड़े मनुश्य योनी में जन्म लेने के लिए केवल पित्री लोग से आत्मा का आगमन होता है अन्यथा गुसरी लोग से अन्यनिन योनी में तो श्राध कर्म करके हम अपने मृत्यू के बाद की व्यूनी को सुधार रहे हैं। संतती, धन, विद्यासुक, राज्य, स्वारग और मोक्ष पदान करते हैं। श्रद्र से किये श्राध से पितर प्रसंद होते हैं और आशीरवाद देते हैं ताकि उनके वन्ष्चों के भविश्य की राह सुगम हो। उन पित्रों के सतकार के लिए हिंदु धर्म में वर्ष में 16 दिन का समय अलग निकाला गया है। इससे एक और अपने पित्रों के शुभाशीश मिलेंगे तो दूसरी और प्रकृती का भी कल्यान होगा। हिंदु धर्म में पित्री पक्ष का काफी महत्म होता है। माना जाता है कि जो लोग पित्री पक्ष में फूर्मजू का तरपन नहीं कराते उन्हें पित्रदोश लगता है। श्राद के बाद ही पित्रदोश से मुक्ती मिलती है। श्राध से पित्रों को शान्ती मिलती हैं, वे प्रसंद रहते हैं और उनका आशिरवात परिवार को प्राप्त होता है। यह वर समय होता है जब हम पित्रों का तरपन और उनका श्राध करते हैं। दोस्तों में हूँ आपका दोस्त और भाय धीरेंध रागहप चंदेल आपका इस टोटल फैक्ट फंडा चैनल में स्वागत है हम बताते है यहां Facts Facts Only Facts आज हम आपको पित्रिपक्ष का क्या महत्व है बता रहे है आए जानते हैं पित्री पक्ष में कुछ जरूरी बाते की क्या करना और क्या नहीं करना चाहिए पित्रों का श्राध उनकी मृत्यू तिथी पर ही करना चाहिए पित्री पक्ष में गाई, कुटे और कोई को भूजन अवश्य कराना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से पित्तरों को हमारे द्वारा दिया गया भोजन प्राप्त होता है पित्री पक्ष में जिस व्यक्ति का श्राध कर रहे हैं उसका मनपसंद खाना जरूर बनाए पित्री पक्ष में ब्राह्मनों को भूजन अवश्य कराना चाहिए और उन्हें अपने सामर्थिके अनुसार दान दक्षना अवश्य देनी चाहिए पित्री पक्ष में पित्तरों के श्राध के बाद भानजी को भोजन अवश्य कराएं और उससे दक्षना देकर आशिरवाद अवश्य ले पित्री पक्ष में पित्तरों का श्राध कर्म अवश्य करना चाहिए यदि आप ऐसा नहीं करते तो आपको पितरों का श्राप लगता है इस दिन घर में लराई जगड़ा नहीं करना चाहिए इस से पितर नाराज हो जाते हैं इस समय में अपने घर पर मास और मदिरा का सेवन भी बिलकुल नहीं करना चाहिए पितरे पक्ष में आपको किसी भी पशु या पश्री को नातो मारना चाहिए और नहीं सताना चाहिए इस समय में किसी भी ब्राहवन या बुजुर्व का अपमान तो बिलकुल भी नहीं करना चाहिए शुक्रिया आपका